जीवन की पहली शिक्षा से संपून जरित्र समारा है। गुरू ही जीवन की धारा को नई दिशा दिखलाता है। उज्य गुरुदेव आचारेश्वी ज्यान सागर्जी महराज के शिरी चरनों में उनके प्रथम मुनी शिष्य संत शिरोमनी आचारेश्वी विध्या सागर्जी महराज का प्रनाम। गुरू स्मृतियों पर आधारित पचास वर्षों के स्वर्णिम संस्मरण सद्गुणों के समुद्र वे आयूरवेद के ज्याता थे वात, पित, वकफ की जानकारी वह रखते थे उनके पास दूसरे के आताप हरने की क्षमता थी समता ही गुरुदेव का अपना बहुत बड़ा वैभाव था उनका वचनालाप सबसे ज्यादा माधुर्य पूर्ण था उनका ज्यान भले ही पांडिते पूर्ण था फिर भी वे सदैव सरल लेवं सपष्ट बात करते थे उन्हें देखकर कभी ऐसा नहीं लगा के बेहच के चाते हुए बात कर रही हूँ उनमें कोई जुझलाट नहीं थी किसी भी प्रकार का ख़ड़पन उनके अंदर नहीं था कशाय उनके पास आने में गवराती थी वे अत्यंत निर्भीक थे उनकी निर्भीकता की बात तो कहना ही क्या जो तलीन हो जाता है वो निश्चित रूप से निर्भीक वो निस्प्रेय होता है जिसका जितना ध्यान लगता है उतना वह निशंक होता है और निशंक का आर्थ भायरहित होना है वेरागी दृष्टी से देखा जाए तो निर्भीक होना बहुत अच्छा माना जाता है वे हमेशा हमेशा आचारे कुंद कुंद स्वामी की वाणी में बोला करते थे आध्यात्मिक दृष्टी में जो लीन हो जाता है वे लीन हो जाता है वह वस्तता स्वापर्क के लिए वर्दान सित होता है और निश्चित रूप से अपनी आत्मा को नत बना सकता है ऐसी ही लीनता उनमें अंतिन क्षाओं तक पाई गरी श्रे गुरुचरा अनुरागी विद्यासागर झाल झाल